हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 10th science 1 का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है Gravitation. ये बहुत ही ज्यादा इजी एंड इंटरेस्टिंग चैप्टर है और ये ऐसे फिनोमेना पर बेस्ड है जो आप रोज डेली बेसिस पे एवरी सेकेंड एक्सपीरियंस करते हैं, Gravity. ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। तो टेक्स्ट बुक में फर्स्ट पेज पे Gravitation के नीचे उसके टॉपिक्स लिस्टेड है। ये सारे टॉपिक्स हम ये चैप्टर में कवर करेंगे। can you recall में दिया हुआ है, what are the effects of a force acting on an object. अगर एक ऑब्जेक्ट पे कोई फोर्स लगाओ तो उसका क्या इफेक्ट होता है। तो ये सारे आंसर्स जो है ना, can you recall, ये आपको मैं शो ऑफ करने के लिए बता रहा हूं क्लास में। ठीक है, ये क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं आने वाले, इसका आगे की कॉन्सेप्ट से कोई लेना देना नहीं है। ये अपने 6 स्टैंडर्ड, 7 स्टैंडर्ड, 8 स्टैंडर्ड, 9 स्टैंडर्ड कभी ना कभी ये पढ़ा हुआ है। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं ताकि आप क्लास में शो ऑफ कर सके। ठीक है, नहीं समझ आया टेंशन मत लो, इग्नोर करो, आगे चले जाओ। मैं इंडेक्स नीचे मार्क कर दूंगा कि डायरेक्टली यहाँ पे ये टॉपिक पे आना है तो कैसे आना है। यहाँ पे मैं can you recall के ये 3 क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, what are the effects of force acting on an object. क्या आता है भाई इफेक्ट? फोर्स का इफेक्ट सबसे पहला, फटाफट रीड करने की कोशिश मत करना, मैं आपको फटाफट ही एक्सप्लेन करूंगा। Set a body in motion. कोई बॉडी अगर स्टेशनरी पड़ी है, उस पे फोर्स लगा के आप उसको मोशन में डाल सकते हैं। आपका दोस्त बाजू में बैठा है, उसको धक्का मारा फोर्स से तो वो हिल जाएगा ना, थोड़ा मूव करेगा। तो आपने क्या किया, set a body in motion. Next, effects of force, stop a moving body. अगर कोई भाग रहा है तेजी से, आपने आपका पैर बीच में डाल के फोर्स लगाया तो वो गिर जाएगा। करना मत ऐसे, ऐसे सोच लो साइकिल चला रहे हो और आप ब्रेक मारते हो तो फोर्स लगा रहे हो ना, तो साइकिल रुक जाती है। तो आप क्या कर रहे हो, आप एक मूविंग बॉडी को स्टॉप कर रहे हो। कैसे? फोर्स लगा के। That's an effect of force. Can change the speed of the body. अगर साइकिल चला रहे हो और ज्यादा फोर्स लगा के ज्यादा पेडल मारोगे तो स्पीड बढ़ेगी ना, you can change the speed of the body. अगर पेडल स्लो मारोगे, फोर्स कम लगाओगे तो साइकिल की स्पीड कम हो जाएगी, तो चेंज होगी ना स्पीड, कम होगी बढ़ेगी, दोनों भी हो सकता है। ठीक है, तो ये भी फोर्स का एक इफेक्ट है। चौथा है can change the direction of motion of the body. Again take the example of cycle. आप साइकिल चलाते चलाते फोर्स लगा के हैंडल को लेफ्ट लेके जाओगे तो क्या होगा, direction of the motion of the body change हो जाएगा, साइकिल लेफ्ट जाने लगेगी। कैसे गई? ऐसी फ्री में नहीं गई है, फोर्स लगाया इसलिए गई है। काफी बार ऐसा भी होता है कि आप हैंडल छोड़ देते हो और लेफ्ट जा जाके आप गिर जाते हो, तब भी फोर्स लग ही रहा था, नीचे फ्रिक्शनल फोर्स था, उसके कारण आपका हैंडल लेफ्ट जा रहा है, या फिर आप साइकिल की सीट पर वेट दे रहे हो उसके कारण हैंडल लेफ्ट जा रहा है, बट फोर्स तो तभी भी लग रहा था, साइकिल ऐसी फ्री में लेफ्ट नहीं जा रही थी। गिरे होंगे ना, हाथ छोड़ के साइकिल चलाना सीखा होगा तब एक बार तो गिरे होंगे।
ठीक है, तो वो भी फोर्स का ही इफेक्ट था। नेक्स्ट है can change the speed as well as the direction of motion of the body. Turn लेते लेते पेडल स्पीड किया या स्लो किया या ब्रेक मारा, तो आप टर्न भी ले रहे हो, आपकी स्पीड भी चेंज हो रही है, आपका डायरेक्शन ऑफ मोशन भी चेंज हो रहा है। ठीक है, हैंडल आपने लेफ्ट लगाया तो पेडल थोड़ा स्लो कर देते हो, थोड़ा ब्रेक मार देते हो। आजकल तो आप एक्टिवा वगैरह चला रहे होंगे, उसमें करते होंगे ना, नहीं करते होंगे तो गिरोगे। जब टर्न मार रहे हो और शार्प टर्न है तो आप ऑटोमेटिकली ब्रेक लगा के थोड़ा सा गाड़ी स्लो करते हो और फिर टर्न लेते हो। ठीक है, तो आपने स्पीड भी चेंज करी और डायरेक्शन ऑफ मोशन भी चेंज किया बॉडी का। ये कैसे हुआ? इफेक्ट्स ऑफ फोर्स। ब्रेक लगाना एक फोर्स है। Can change the shape and size of the body on which it acts. ये अभी बहुत ही सिंपल एग्जांपल है। हाथ में रबर बॉल या स्माइली बॉल होता है ना, येलो कलर का स्ट्रेस बॉल, उसको ले लो, उसको बाउंस करोगे ना तो वो रबर बॉल का शेप चेंज हो जाता है, उसकी साइज भी चेंज हो जाती है, छोटी हो जाती है। ठीक है, स्लो मोशन पे यूट्यूब पे कोई भी वीडियो देख लो बाउंसिंग बॉल का, आपको दिख जाएगा कि वो बॉल का शेप एंड साइज चेंज हो जाता है। ठीक है, अगर स्लो मोशन में किसी को स्लैप मारते हुए भी देखा ना तो आपको दिखेगा कि उसके गाल पे, उसके गाल का जो शेप है वो चेंज हो जाता है, साइज भी चेंज हो जाती है। बट करना मत ये एक्सपेरिमेंट मत करना स्लो मोशन वाला, वीडियो देख लेना यूट्यूब पे सर्च करके। ठीक है, स्लो मोशन में स्लैप मारना। वीडियो देखने जाने के बाद भूल मत जाना और उसके बाद वीडियो की लाइन लग जाएगी और भूल जाओगे कि देख क्यों रहे थे। ये वीडियो देखते देखते आप गए थे वहां पे, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, वापस आके यही वीडियो पे आना है। ठीक है, 25 वीडियो दूसरे देख लिए, ये कैसे गिर रहा है, वो कैसे गिर रहा है, स्लैप कैसे मार रहा है, प्रैंक कैसे हो रहा है, टॉपिक भूल जाओगे। तो इफेक्ट्स ऑफ फोर्स मैंने आपको 6 एग्जाम्पल्स दिए हैं, एक बार ये अच्छे से देख लो, शो ऑफ करने के लिए काम आएगा। आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, what types of forces are you familiar with. अब ऐसे मत बोलना सर पता ही नहीं है, पहली बार फोर्स आया है, 6 7 9 8, 6 7 9 बोल दिया पर 8 भी है, बट आपने लास्ट पढ़ा होगा सिक्स्थ में, जहां पे आपको एक टॉपिक था force and types of force. इसमें आपको सारे types of forces दिए थे, बच्चा टाइप फोर्स थे सारे। देख लो यहाँ पे स्प्रिंग का एग्जाम्पल दिया हुआ था, बट types of forces आपको दिए थे मस्कुलर फोर्स, जो फोर्स आप आपके मसल से लगाते हो, सिर्फ ये वेट लिफ्टिंग के टाइम नहीं, कुछ भी कर रहे हो, बेंच चला रहे हो, उसमें भी आप मस्कुलर फोर्स यूज करते हो। नेक्स्ट है मैकेनिकल फोर्स, जो फोर्स मशीन रन करने के लिए यूज होता है, कोई भी मशीन, जरूरी नहीं है कि गाड़ी हो, ट्रैक्टर हो, मिक्सर ग्राइंडर है, सोइंग मशीन है। ठीक है, नेक्स्ट है ग्रेविटेशनल फोर्स। अच्छा, उसको सोइंग मशीन ही बोलते हैं, सुइंग मशीन नहीं बोलते हैं। ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स आप डेली बेसिस पे एवरी सेकंड एक्सपीरियंस करते हो और ये पूरा चैप्टर उसके बारे में जो हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, अगर आपने बॉल ऊपर फेंका तो बॉल अपने आप नीचे ही आता है आपके सर पे गिरने के लिए, ऊपर अटक नहीं जाता है अनलेस अंटिल कहीं झाड़ या टेरेस या रूफ पे अटक गया हो। ठीक है, अगर कोई फ्रूट ट्री के जो ट्री के ऊपर से गिरा तो वो नीचे ही गिरता है, ऐसे नहीं होता कि फ्रूट ऐसे गिरेगा ऊपर, है ना, नहीं गिरता, वो अपने आप अगर गिरा तो वो नीचे ही गिरेगा। क्यों? बिकॉज ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट कर रहा है। तो आपने सिक्स स्टैंडर्ड में ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ा था, मुझे पता है कि तभी आप खिड़की के बाहर देख रहे थे और ये पढ़ने में ध्यान नहीं था आपका, इसलिए मैं आपको भी बता रहा हूं। ठीक है, अब इसके आगे जाते हैं, फोर्थ टाइप का फोर्स दिया है मैग्नेटिक फोर्स। ये आपने मैग्नेट्स में देखा ही होगा, आप मैग्नेट लेके आयरन की कोई भी चीज उसकी तरफ रखोगे तो वो अट्रैक्ट होती है, उसको बोलते हैं मैग्नेटिक फोर्स। नेक्स्ट है फ्रिक्शनल फोर्स। कैरम खेलते खेलते आपको पता ही है, या फिर आप साइकिल चला रहे हो तो भी आपको टायर और फ्लोर के बीच में एक फ्रिक्शनल फोर्स फील होता है। ओके, तो ये फोर्सेस हमने पढ़े थे सिक्स स्टैंडर्ड में। एक और फोर्स था इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। आपने भी एग्जाम्पल किया होगा, कोम्ब को अपने सर पे रब करके छोटे-छोटे पेपर के टुकड़े टेबल पे रखे और वो कोम्ब उसकी तरफ ले गए तो वो कोम्ब ये पेपर के पीसेस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। ये फोर्स कहां से आया? ये आपके सर में लगे हुए तेल का पावर नहीं है। हाँ, तेल के कारण स्टैटिक होता है, बट ये फोर्स होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। ठीक है, तो हमने ये सारे types of forces पढ़े थे सिक्स स्टैंडर्ड में। एक और एग्जांपल दिया यहाँ पे कंबाइंड फोर्सेस, एक साथ बहुत सारे फोर्सेस लगते हैं तो उसको कंबाइंड फोर्सेस बोलते हैं। ठीक है, बट आपने समझ लिया types of forces क्या है। यहाँ पे समरी में दिया हुआ है कि कौन से कौन से types of forces आपको पता है। तो 10th standard में जो आपको सेकंड क्वेश्चन दिया है यहाँ पे, can you recall का, तो टीचर को बोलना no we can not recall because we studied in six standard, 4 साल पहले, लास्ट ईयर क्या पढ़ा था वो याद नहीं है। इनफैक्ट नाइन्थ स्टैंडर्ड में क्या पढ़ा था वो याद नहीं है, ये सिक्स स्टैंडर्ड का कैसे याद होगा? अभी योगेश सर का वीडियो देख लिया तो ये सेकंड क्वेश्चन भी आपको आ जाएगा, because six standard में क्या किया था हमने 2 मिनट में देख लिया, types of forces देख लिया। थर्ड क्वेश्चन दिया है what do you know about the gravitational force. ये पूरा चैप्टर उसी के ऊपर बेस्ड है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में आगे मैं आपको बहुत कुछ बताऊंगा। सिक्स स्टैंडर्ड में एक पेज पे छोटा सा दिया हुआ था कि एप्पल गिरता है तो वो नीचे ही गिरता है, आप बॉल ऊपर फेंकते हो तो वो नीचे ही आता है। ठीक है, ये चैप्टर में बहुत डिटेल में, तो ये थर्ड वाला क्वेश्चन यहीं पे आंसर हो जाएगा। We have seen in the previous standard that the gravitational force is a universal force and it acts not only between two objects on earth but also between any two objects in the universe. सीधी भाषा में क्या बोल रहा है वो भाई, दो ऑब्जेक्ट्स कहीं पे भी रख दो पूरे वर्ल्ड में, पूरे यूनिवर्स में, एक ऑब्जेक्ट अर्थ पे है, एक ऑब्जेक्ट मून पे है, तो भी वो दोनों के बीच में एक फोर्स होगा जिसको बोलते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स। इसलिए उसको यूनिवर्सल फोर्स बोलते हैं बिकॉज ये पूरे यूनिवर्स में है और ये कोई भी दो ऑब्जेक्ट पे एक्ट करेगा यूनिवर्स में, भले वो कहीं पे भी हो। आपको लग रहा होगा अरे ऐसे थोड़ी ना होता है, वो हो सकता है पावर में बहुत कम हो लेकिन बहुत ज्यादा भी हो सकता है। जैसे कि आपके और अर्थ के बीच में जो फोर्स है Gravitation, वो आपको पूरा टाइम फील होता है। जंप मार के दिखाओ, जैसे ही जंप मारोगे वापस नीचे आ जाओगे, उड़ के ऊपर थोड़ी ना चले जाते हो आप। क्यों? बिकॉज अर्थ आपको खींच रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स से। ठीक है, तो वो फोर्स कहीं कहीं पे बहुत पावरफुल होता है, कहीं पे वीक होता है। जैसे मून पे लोग चलने को ट्राई करते हैं, आप एस्ट्रोनॉट्स के वीडियो देखना, चलना थोड़ा डिफिकल्ट होता है बिकॉज वहां पे Gravity थोड़ी कम है, जीरो नहीं है, कम है, फोर्स थोड़ा कम है वहां पे। ठीक है, Let us now learn how this force was discovered. आपकी बैंड क्यों बजी? क्योंकि ये फोर्स किसी ने डिस्कवर किया, फिर उसके ऊपर थियरी बनाई, इसलिए आपको ये पढ़ना पड़ रहा है। भाई अगर ये फोर्स डिस्कवर नहीं होता ना तो एरोप्लेन भी डिस्कवर नहीं होता, बहुत सारी चीजें दुनिया में आती ही नहीं। तो आप मजे भी ले रहे हो उस चीज के, तो पढ़ना तो पड़ेगा। तो चलो ध्यान दो, ऐसा मत सोचो कि क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों न्यूटन ने Gravity निकाली, ठीक है। Gravitation, as we have learned, the phenomenon of gravitation was discovered by Sir Isaac Newton. ठीक है, ये एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये डिस्कवर किया था। गलती से लोग वर्ड यूज करते हैं इन्वेंट। इन्वेंट का मतलब क्या होता है कि कुछ चीज जो एग्जिस्ट ही नहीं करती थी वो उन्होंने इन्वेंट की। ये ऐसा नहीं था, Gravitation जो था वो हमेशा से ही था, सालों से एप्पल झाड़ पे से नीचे ही गिर रहा था। लेकिन वो जब नीचे गिर रहा था तो आपके जैसे लोग, मेरे जैसे लोग क्या कर रहे थे, वो एप्पल उठा के मस्त खाने लग जाते थे। कुछ हाइजीनिक लोग वो एप्पल धोते थे फिर खाते थे, लेकिन सालों से वो एप्पल खा रहे थे, सोच नहीं रहे थे कि भाई ये एप्पल नीचे क्यों गिर रहा है, ये ऊपर क्यों नहीं उड़ जा रहा। सर आइजैक न्यूटन झाड़ के नीचे बैठकर उन्होंने जब एप्पल को गिरते हुए देखा तब उन्होंने सोचा भाई ये नीचे क्यों आ रहा है। फिर उन्होंने ये थियोरी बनाई कि ये Gravitation के कारण हो रहा है। ठीक है, आप झाड़ के नीचे बैठ के पबजी खेलोगे या फिर फ्री फायर खेलोगे तो फिर Gravity कैसे डिस्कवर करोगे यार, पर Gravity तो ऑलरेडी डिस्कवर हो चुकी है, तो अब आपको पढ़ना पड़ेगा। As the story goes, he discovered the force by seeing an apple fall from a tree on the ground. He wondered why all apples fall vertically downward and not at an angle to the vertical. सीधा नीचे क्यों गिर रहे हैं? Because अर्थ के सेंटर पे ये फोर्स उनको लेकर जाता है, इसलिए एप्पल भी सेंटर की तरफ ही नीचे अट्रैक्ट होके उधर गिरता है। ठीक है, ऐसा नहीं होता कि एप्पल यहाँ से गिर के खड्डा करके अंदर यहाँ तक पहुँच जाएगा, जमीन है ना बीच में उसको रोकने के लिए, बट वो गिरेगा तो वही डायरेक्शन में। ठीक है, why do they not fly off in horizontal direction? Because horizontal, ऐसा क्यों नहीं गिर रहा, ऐसा क्यों नहीं गिर रहा? क्योंकि वो डायरेक्शन में कोई फोर्स उसको खींच ही नहीं रहा। After much thought he came to the conclusion that the earth must be attracting the apple towards itself. ये उसने सिर्फ सोचा, उसके पास कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं था मेजर करने के लिए, एक थियोरी थी। And this attractive force must be directed towards the center of the earth. इसीलिए सारे object centre of the earth की तरफ ही गिरते हैं। ठीक है, याद रखना, ऐसे नहीं सोचना कि सेंटर ऑफ द अर्थ तक गिर रहे तो वहाँ तक पहुँच क्यों नहीं रहे। सेंटर ऑफ द अर्थ बहुत दूर है सरफेस से, ये सरफेस है अर्थ का, ठीक है, वहाँ से बहुत दूर है, वहाँ तक गिर जाता है। फिर इतना फोर्स नहीं है कि वो एप्पल को खड्डे के नीचे खींच के सेंटर तक ले जाए। ओके, इतना फोर्स था कि वो वहाँ तक गिर जाए।
The direction from the apple on the tree to the center of the earth is the vertical direction at the position of the apple and thus the apple falls vertically downwards. ठीक है, जो एप्पल है वहाँ से लेके अर्थ तक का जो डायरेक्शन है वो वर्टिकली डाउनवर्ड्स है, इसलिए वो ऐसे गिरा है। आप सोच रहे हैं अरे सर ये एंगल पे गिर रहा है, यार इसने इतना छोटा सा अर्थ बनाया, उसके ऊपर इतना सा न्यूटन बनाया, इतना बड़ा, ठीक है, ये पूरे अर्थ पे अगर मैं न्यूटन बनाऊँ ऐसा तो न्यूटन दिखेगा क्या? ये ड्राइंग जो है ये बहुत ही गलत ड्राइंग है, बहुत बड़ा है अर्थ, इतना सा नहीं है। ये अर्थ के ऊपर कितना कुछ है, इतने सारे देश है, तो बहुत बड़ा अर्थ है। इनफैक्ट जब उस पर एप्पल ट्री यहाँ पे होगा तो ये ऐसा गोल नहीं दिखता आपको। आप जहाँ पे जमीन पर खड़े रहेंगे तो आपको क्या ऐसे गोल जमीन दिखती है क्या? कहीं पे आगे तक देखो आपको सीधी जमीन दिखती है। अर्थ गोल है वो आपको रियलाइज नहीं होता बिकॉज अर्थ बहुत ज्यादा बड़ा है। जब आप एक छोटे से यहाँ पे खड़े होंगे तो आपको यहाँ देखोगे तो सीधा ही लगेगा, ठीक है। आप कितनी भी दूर देख सकते हो तो भी आपको सीधा ही दिखेगा बिकॉज ये अर्थ बहुत बड़ा है, ठीक है। तो ये एप्पल का जो फ्रूट है ये नीचे वर्टिकली डाउनवर्ड्स गिरता है। Figure 1.1 on the left shows an apple tree on the earth. The force on an apple on the tree is towards the center of the earth. सिर्फ दिखाने के लिए बताया है कि सेंटर ऑफ द अर्थ की टुवर्ड्स फोर्स है। Along the perpendicular from the position of the apple to the surface of the earth. ठीक है, स्ट्रेट लाइन में परपेंडिकुलरली गिरता है। The figure also shows the gravitational force between the earth and the moon. Earth इधर है, मून इतना ऊपर है, फिर भी इन दोनों के बीच में भी अट्रैक्शन है। ऐसे मत सोचो कि इन दोनों के बीच में अट्रैक्शन नहीं है। पूरे यूनिवर्स में क्या लिखा था ऊपर, कौन सा फोर्स है? यूनिवर्सल फोर्स है Gravitation का। तो ग्रेविटेशनल फोर्स पूरे यूनिवर्स में कोई भी दो ऑब्जेक्ट ले लो उनके बीच में, फिर चाहे अर्थ या मून ले लो या कोटा फैक्ट्री में मीना और मीनल ले लो, दोनों के बीच में वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। यहाँ पे Gravitation नहीं है, एक्चुअली Gravitation भी है, इन दोनों के बीच में भी Gravitation फोर्स है, बट कोटा फैक्ट्री में तो कोई और ही फोर्स चल रहा था। आया समझ में ग्रेविटेशनल फोर्स को यूनिवर्सल फोर्स क्यों बोलते हैं? Because it exist between any two objects in the universe. ठीक है, तो ये यहाँ पे हमने देख लिया है। कहाँ पहुँचे थे हम लोग? The distances in the figure are not according to scale. Obviously scale पे नहीं होगा ना, बिकॉज इतना बड़ा न्यूटन इतने बड़े अर्थ पे कैसे हो सकता है? अर्थ और बड़ा होगा ना, न्यूटन इतना बड़ा थोड़ी ना दिखेगा अर्थ के ऊपर। इतना सा इंडिया है, देखो यहाँ पे इतना सा इंडिया है, उसमें न्यूटन भी इंडिया से बड़ा बताया। कुछ भी करते हैं लोग। Newton thought that if the force of gravitation acts on apples on the tree at different heights from the surface of the earth, can it also act on objects at even greater heights? अगर अलग-अलग जगह पर एप्पल देखो अलग-अलग हाइट पर है, सभी के ऊपर Gravitation फोर्स जो है वो एक्ट कर रहा है, तो ऐसा हो सकता है क्या कि जो चीजें बहुत ऊपर है अर्थ से उसके ऊपर भी ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट कर रहा हो?
Can it also act on objects at even greater heights much farther away from the earth? Like for example the moon. क्या मून तक इसका फोर्स जा रहा है? ऐसे मत सोचो अरे मून तक जा रहा है तो मून को खींच क्यों नहीं रहा वहां पे, मून भी तो एक फोर्स लगा रहा होगा, मून भी खींच रहा होगा, ठीक है। Gravitation थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड चीज है, बट ये एकदम क्लियर है कि दो ऑब्जेक्ट्स कहीं पे भी आप पूरे यूनिवर्स में ले लो, वो उनके बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। Can it act on even farther objects like other planets and sun? क्या सन और अर्थ के बीच में भी ग्रेविटेशनल फोर्स है? ये सब उसने वहां पे एप्पल के झाड़ के नीचे बैठे बैठे सोचा। जहां आप अगर बैठे होते तो आप क्या करते? आप एप्पल खा रहे होते या सर पे लगा तो सर रब कर रहे होते, ठीक है। न्यूटन ने बैठ के ये सब सोचा तो आपको अभी उसका फ्रूट खाने को मिल रहा है। फोर्स एंड मोशन, अभी हम आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। न्यूटन ने कैसे सोचा वो बता दिया, फोर्स एंड मोशन में दिया। We have seen that force is necessary to change the speed as well as the direction of motion of an object. We have seen, मैंने आपको can you recall में इफेक्ट्स ऑफ फोर्स में बताया था कि अगर डायरेक्शन चेंज करना है, स्पीड चेंज करना है तो फोर्स के बिना नहीं हो सकता, ठीक है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। Can you recall what are Newton's laws of motion? Newton के तीन लॉज ऑफ मोशन थे, कौन से स्टैंडर्ड में स्टडी किए थे, याद है क्या? चलो कमेंट्स में खाली स्टैंडर्ड बता दो कि कौन से स्टैंडर्ड में न्यूटन के लॉ आपने पढ़े थे, ठीक है। वीडियो पॉज करो, फटाफट कमेंट करो, फिर मैं आपको न्यूटन के तीन लॉज बताता हूं। किया कमेंट? नहीं किया तो अभी जाके कर दो। जिन बच्चों ने नाइन्थ साइंस लिखा है उनको करेक्ट आंसर मिलता है, बिकॉज नाइन्थ में आपने पहली बार डिटेल में न्यूटन लॉज ऑफ मोशन पढ़े थे, ठीक है। मैंने लॉज ऑफ मोशन पे बहुत ही लंबा डिटेल्ड लेक्चर डाला हुआ है, चार पांच लेक्चर्स लेके एकदम ही अच्छे से ये चैप्टर एक्सप्लेन किया। उसमें मैंने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन भी आपको सिखाए थे। अगर अभी भी डाउट है तो जाके देख सकते हो, आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में नाइन्थ स्टैंडर्ड के साइंस की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये चैप्टर में हमने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन देखे थे। थोड़ा समरी पढ़ लेते हैं Newton first law of motion का, ठीक है। तीनों लॉ देख लेंगे। An object continues to remain at rest or in a state of uniform motion along a straight line unless an external unbalanced force acts on it. अगर कुछ चीज पड़ी है या कुछ चीज जा रही है, आप उसकी मस्ती नहीं करोगे। मस्ती क्या मतलब, उस पर कोई अनबैलेंस फोर्स, अलग से एक फोर्स लगाया तो वो हो सकता है चेंज हो। अगर आपने मस्ती नहीं करी तो वो जैसा पड़ा था वैसा ही पड़ा रहेगा। अगर कोई स्पीड में जा रहा है 40 के, वो 40 के स्पीड पे ही जाएगा जब तक उसको कोई रोकेगा नहीं या उसके टायर और रोड के बीच का फ्रिक्शन उसको रोकेगा नहीं। अगर कोई नहीं रोकेगा तो वो ऐसे ही जाता रहेगा। अगर कोई ऐसे ही बैठा हुआ है, रेस्ट पे है, वो नहीं हिलेगा जब तक उसको कोई हिलाएगा नहीं या वो खुद अपना फोर्स लगाएगा मस्कुलर और हिलेगा नहीं, ठीक है। The object continues to remain at rest और in a state of uniform motion along a straight line unless an external unbalanced force acts on it. ये अपना न्यूटन का फर्स्ट लॉ। अब देखते हैं न्यूटन का सेकेंड लॉ।
The rate of change of momentum is proportional to the applied force and the change of momentum occurs in the direction of force. ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, ये मैंने आपको नाइन्थ के वीडियो में बहुत ज्यादा डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया है कि मोमेंटम क्या होता है। अभी हमारे पास टाइम नहीं है देखने का, अगर आपको याद है तो बहुत सही, नहीं याद है तो नाइन्थ का वो वीडियो जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में आप देख सकते हैं। तीसरा लॉ जो है वो सबसे इजी है। क्या है तीसरा law? Every action force has an equal and opposite reaction force which acts simultaneously. तभी के तभी एक्ट करता है एक साथ। अगर एक्शन हुआ तो रिएक्शन आने वाला है, आपने मस्ती की तो मम्मी आपको कान के नीचे बजाने वाली है। एक्शन फोर्स, रिएक्शन फोर्स, ठीक है। असली में क्या होता है? असली में आप मून और अर्थ को इमेजिन कर लो। अगर अर्थ मून पे फोर्स लगा रहा है तो मून भी अर्थ के ऊपर फोर्स लगाएगा, इक्वल होगा, ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा, और तभी के तभी, ऐसा नहीं बोलेगा अर्थ अभी लगा रहा है मून बोलेगा मैं तुझे देख लूंगा और कल बदला लेगा, ऐसे नहीं, तभी के तभी साइमल्टेनियसली, ठीक है। तो अगर मून अर्थ पे फोर्स लगा रहा है तो अर्थ क्या बोलेगा, अभी के अभी सिंघम जैसे, और मून पे वो फोर्स लगाएगा, ठीक है। साइमल्टेनियसली का मतलब वो होता है तभी साथ में ही, ठीक है। तो ये थे न्यूटन के तीन लॉज। आया समझ में? तो Gravitation चैप्टर का फर्स्ट पेज हमने बहुत ही ज्यादा डिटेल में एवरी सिंगल वर्ड मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, कहीं पे भी आपको डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये खत्म होता है। अब चलते हैं सेकंड पेज पे। सेकंड पेज पर इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट में आपको सर आइजैक न्यूटन के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। उसमें केपलर करके एक और साइंटिस्ट था, उसने भी क्या किया वो भी थोड़ा बहुत आपको दिया गया है। और ये पैराग्राफ के ऊपर ऐसा कभी शॉर्ट नोट नहीं आएगा कि write a short note on Sir Isaac Newton, कौन से साल में पैदा हुए थे बताओ 1642, कब मरे थे बताओ 1727, नहीं, ये पूछा नहीं जाता। ये आपके नॉलेज के लिए, आप ये पढ़ सकते हो और समझ सकते हो कि क्या लिखा हुआ है, आपको इंस्पायर करने के लिए, ठीक है। पढ़ लूं क्या मैं अभी? टाइम वेस्ट होगा यार, आप लोग रीड कर लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। क्या है देखो, he was born in England, he gave his laws of motion जो अभी हमने पढ़ा, इक्वेशंस ऑफ मोशन जो हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा था, एंड थियरी ऑफ Gravity जो अभी हम पढ़ रहे हैं। In his book Principia, Principia का मतलब होता है principles. Before this book was written, Kepler had given three laws describing planetary motions. Newton ने ये बुक लिखी, उसके पहले केपलर ने थ्री लॉज दिए थे प्लैनेटरी मोशन, मतलब अर्थ, मार्स, मर्क्यूरी, सन के अराउंड कैसे घूमते हैं उसके बारे में उसने इंफॉर्मेशन लॉज दिए थे, लेकिन उसने वो नहीं बताया था कि वो कैसे घूमते हैं, क्यों घूमते हैं। The reason why planets move in the way described by Kepler's laws was not known, पता नहीं था। वो कैसे पता चला? न्यूटन ने अपनी थियोरी बनाई। कौन सी थियोरी? थियोरी ऑफ Gravity, और उसने केपलर के लॉज को प्रूव किया mathematically. L H S equal to R H S, hence comma proved, उसने प्रूव करके बताया।
इन एडिशन टू दिस, और क्या किया भाई न्यूटन ने? न्यूटन ने ग्राउंड ब्रेकिंग वर्क किया और बहुत सारे एरियाज में, including light, heat, sound, mathematics. क्या टाइम था यार, मोबाइल नहीं था ना उसके पास तभी, तो टाइम बहुत था, टाइम वेस्ट करने के लिए कुछ था नहीं उसके पास। यूट्यूब पे प्रैंक वीडियोस नहीं देख रहा था वो, वो ये ग्राउंड ब्रेकिंग रिसर्च कर रहा था। He invented a new branch of mathematics, new branch invent करी। यहाँ पे हमको जो मैथ्स है वो नहीं हो रहा, और ये मैथमेटिक्स में नई ब्रांचेस इन्वेंट कर रहा है। इन्वेंट जो एग्जिस्ट ही नहीं करती थी उसने इन्वेंट किया, डिस्कवर नहीं किया। डिस्कवर क्या होता है, जो ऑलरेडी था और उसको उसने पता चला, उसको पता किया। इन्वेंट मतलब था ही नहीं, उसने बनाया। दिस इज कॉल्ड कैलकुलस। अगर आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में साइंस लेते हो तो आपको कैलकुलस आएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। And has wide ranging applications in physics and mathematics. He was the first scientist to construct a reflecting telescope. Telescope भी बनाया भाई, क्या क्या किया है न्यूटन ने, है ना। चलो इंस्पायर हो गए या फिर न्यूटन को गाली दे दी, तो आगे बढ़ते हैं। Circular motion and centripetal force, centripetal force भी बोल सकते हो। Tie a stone to one end of a string. मत करना भाई, ये एक्सपेरिमेंट घर पे करते करते लग जाएगा किसी को, सिर्फ पढ़ लो और इमेजिन कर लो कि एक्सपेरिमेंट कैसे करना है। स्टोन को एक रस्सी के एंड पर बांधना है और उसको ये लड़की जैसे घुमा रही है ऐसे घुमाना है। आप आपके घर पे करोगे तो यहाँ पे मम्मी आएगी और यहाँ पे मस्त वाला स्लैब पड़ेगा, ठीक है, मत करना, टीवी भी टूट जाएगा, फटके पड़ेंगे। तो ये इमेजिन करो ये लड़की जैसे ये घुमा रही है, ये कोई फोर्स लगा रही है क्या स्टोन पे? रस्सी से पकड़ा हुआ है, रस्सी घुमा रही है, स्टोन इधर है, तो ये स्टोन पे ये लड़की कोई फोर्स लगा रही है क्या, ऐसा क्वेश्चन पूछा है। In which direction is this force acting? अगर वो फोर्स लगा रही है तो वो फोर्स कौन से डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है? ऐसे एक्ट कर रहा है, ऐसे एक्ट कर रहा है, ऐसे एक्ट कर रहा है, क्योंकि स्टोन तो यही डायरेक्शन में घूम रहा है, correct. What will be the effect on the stone? ये फोर्स जो लगा रही है वो कौन से डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है और उसका क्या इफेक्ट आ रहा है, ये पूछा गया है। क्या बोल रहा है देखो, as long as we are holding the string we are pulling the stone towards us. Pulling मतलब अपनी तरफ खींच नहीं रहे, लेकिन हम छोड़ भी नहीं रहे, हम उसको घुमा रहे हैं रस्सी पकड़ के, तो वो घूम रहा है लेकिन कहीं और दूर नहीं जा रहा। क्यों नहीं जा रहा? बिकॉज हम स्टोन को अपनी तरफ खींच रहे हैं। कहां खींच रहे हैं? We are pulling the stone towards us, that is towards the centre of the circle, and are applying a force towards it. The force stops acting if we release the string. अगर रस्सी आपने छोड़ी घर के अंदर तो टीवी को जला के लगेगी, टीवी की स्क्रीन टूट जाएगी या किसी और को स्टोन लग जाएगा। लेकिन जब तक आपने रस्सी नहीं छोड़ी तब तक वो स्टोन ऐसे ही घूमता रहेगा, ठीक है, क्योंकि आप उसके ऊपर एक फोर्स लगा रहे हो। जैसे ही आप फोर्स लगाना छोड़ोगे, या तो सपोज आपने फोर्स लगाना छोड़ा तो स्टोन अभी इधर ढीला होकर धीरे गिर जाएगा नीचे, या फिर छोड़ दी रस्सी तो गोल घूम के वो कहीं पे भी यहाँ पे चला जाएगा टीवी की स्क्रीन के ऊपर, है ना।
The force stops acting if you release the string. In this case, the stone will fly off along a straight line which is the tangent to the circle. ये ऊपर से यही इसका व्यू देखो, ये लड़की को ऊपर से कैमरा से शूट किया है, तो अगर ये स्टोन ऐसे घुमा रही थी, ठीक है, उसने अगर यहाँ पे छोड़ा ना स्टोन, तो ऐसे मत सोचो कि स्टोन ऐसे चला जाएगा, ऐसे मत सोचो कि स्टोन इधर आ जाएगा या नीचे गिर जाएगा। स्टोन हमेशा ये जो सर्कल में घूम रहा था ना, उसको टेंजेंट, टेंजेंट क्या होता है, एक ऐसी लाइन जो सर्कल को सिर्फ एक पॉइंट पे टच करती है, बार बार अलग अलग पॉइंट पे टच नहीं करती, सिर्फ एक पॉइंट पे टच करती है, वहाँ से वो यहाँ तक ऐसे जा रही है, ठीक है। तो ये स्टोन को अगर यहाँ पे छोड़ा तो टेंजेंट की लाइन में ऐसे जाएगा आगे दौड़ करके, अगर यहाँ पे छोड़ा तो इधर जाएगा। तो अगर टीवी यहाँ पे रखा है तो आप कहाँ छोड़ोगे, इधर, ताकि जाके सीधे टीवी को लगे। मत छोड़ना भाई, फटके पड़ेंगे, न्यूटन का थर्ड लॉ मिलेगा आपको वहाँ पे, ठीक है। तो हमेशा टेंजेंशियल जाता है। In this case, the stone will fly off along a straight line which is the tangent to the circle at the position of the stone when the string is released. जहाँ पे भी स्टोन को छोड़ा, हर जगह देखो, अगर यहाँ छोड़ा तो यहाँ पे टेंजेंट इधर है, यहाँ छोड़ा तो ये डायरेक्शन में जाएगा बिकॉज टेंजेंट इधर है, because that is the direction of the velocity at that instant of time. हर पॉइंट पे ये स्टोन की वेलोसिटी चेंज होती है। स्पीड मत बोलना, स्पीड में डायरेक्शन नहीं होता, वेलोसिटी में डायरेक्शन होता है। तो हर पॉइंट पे उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है। You may recall that we have performed a similar activity previously. आपने तभी भी कुछ परफॉर्म नहीं किया था, रीड करी थी। In which a 5 rupee coin kept on a rotating circular disc. अगर ऐसी एक डिस्क है जो स्पीड में घूम रही है और इसके यहाँ पे आपने 5 रुपए का एक सिक्का रखा, तो बहुत स्पीड घूमी तो ये सिक्का ऐसे फ्लाई ऑफ कर जाएगा ऐसे डायरेक्शन, ठीक है, हमेशा टेंजेंशियल जाएगा। अगर इधर से उड़ा तो ऐसे डायरेक्शन में जाएगा, इधर से उड़ा तो ये डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है, टेंजेंट में जाएगा। Thus, a force acts on any object moving along a circle and it is directed towards the center of the circle. हमेशा इट इज, ये क्यों स्टोन यहाँ पे घूम पा रहा है? बिकॉज उसको आप अट्रैक्ट कर रहे हो एक फोर्स से। कौन सा फोर्स? वो फोर्स का नाम है centripetal force. This force acts on any object moving along a circle and it is directed towards the center of the circle. ठीक है, हमेशा it is directed towards centre of the circle. Centre change नहीं होता सर्कल का, राइट। अब ये इधर घूम रहा है, यहाँ पे पहुँच गया तो फोर्स कौन सी डायरेक्शन में? इधर, टुवर्ड्स द सेंटर। ये घूम के पत्थर यहाँ आ गया तो towards the centre of the circle. Force हमेशा उसको खींच रहा है, इसीलिए ये सर्कल में घूम पा रहा है, ठीक है। ये सर्कुलर मोशन जो है पॉसिबल है बिकॉज सेंट्रीपिटल फोर्स है वहाँ पे। अगर ये फोर्स नहीं होता तो ये रस्सी टूट जाती और ये पत्थर कहीं पे ऐसे उड़ जाता, ठीक है।
Centripetal means centre seeking. Seeking मतलब ढूंढना। तो ये जो फोर्स है ये हमेशा सेंटर ढूंढता है। ये पत्थर यहां पहुंचा तो फोर्स बोलेगा अरे सेंटर कहाँ है, सेंटर कहाँ है, सेंटर तो बीच में, तो यहां पे जाएगा। यहां पे पहुंचा तो फिर भी सेंटर की तरफ जाएगा। हमेशा ये फोर्स सेंटर को ही ढूंढेगा। The object tries to go towards the center of the circle because of this force. You know that the moon, which is the natural satellite of the earth, आपको पता है ना मून अपनी सैटेलाइट है अर्थ की, goes round it in a definite orbit. ये मून ऐसे रैंडमली नहीं घूम रहा अर्थ के राउंड गार्डन में, ठीक है। अर्थ ऐसा है, मून इधर है, तो मून एक पर्टिकुलर पाथ पे घूम रहा है। ऐसे नहीं कह रहे आज चलो यहाँ पे हवा ज्यादा है, ऐसे ऐसे घूमता हूँ, ऐसे घूम के जाऊंगा, घर पे लेट पहुंचूंगा, बीच में चना खाऊंगा, ऐसे नहीं है। एक डेफिनेट ऑर्बिट है, पाथ है, उसमें घूमता है। The direction of motion of the moon as well as its speed constantly changes during this motion. उसका डायरेक्शन भी चेंज हो रहा है, स्पीड भी कंटिन्यूअसली चेंज हो रही है। पर मैंने जब आपको फोर्स का इफेक्ट बताया था तब मैंने आपको बताया था कि कोई भी ऑब्जेक्ट की स्पीड या डायरेक्शन चेंज करने के लिए उस पर फोर्स लगाना बहुत जरूरी है। अभी मून को कोई रस्सी बांध के तो नहीं घुमा रहा है ना, आपको दिख तो नहीं रही रस्सी, हमने जाके भी देख लिया कि कोई रस्सी नहीं बांधी हुई, तो मून कैसे घूम रहा है भाई, उस पर कौन फोर्स लगा रहा है? तब समझ में आया कि इस पे फोर्स तो लग रहा है, कौन सा लग रहा है आप जाके देखेंगे, लेकिन मून ऐसे एक पर्टिकुलर रास्ते में घूम रहा है because उसको फोर्स किया जा रहा है ऐसे घूमने को। नहीं तो मून को भी ऐसे ऐसे घूम घूम के गार्डन में जाना है, जा नहीं पाता because उसके ऊपर एक फोर्स लग रहा है। Do you think some force is constantly acting on the moon? Obviously मैंने इफेक्ट्स ऑफ फोर्स आपको बताया, तब बताया कि अगर स्पीड चेंज करनी है या डायरेक्शन चेंज करना है तो फोर्स तो लगेगा। तो अगर तब सुन रहे थे तो आप इसका आंसर क्या दोगे? हाँ भाई लग रहा है। What must be the direction of this force? अभी हमने देखा कौन सा होगा भाई, सेंट्रीपीटल होगा। How would its motion have been if no such force acted on it? तो मून यहां वहां गार्डन में घूम के कहीं भी चला जाता, ठीक है। Do the other planets in the solar system revolve around the sun? सारे प्लैनेट सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं। क्यों रिवॉल्व करते हैं in a similar fashion? Because sun भी अपने सारे प्लैनेट्स पर फोर्स एक्सर्ट करता है। Is a similar force acting on them? Obviously नहीं तो सन इधर है, अर्थ इधर है, अर्थ ऐसे घूमते घूमते जब जा रहा है बोलेगा यार आज मेरे को पक रहा है, चल शॉर्टकट मार के इधर से मार्स को मिलके आता हूँ, है ना, या फिर जुपिटर के साथ मैं क्रिकेट खेलूंगा। ऐसे तो नहीं कर सकता, उसका एक डेफिनेट पाथ है। क्यों? सन उस पर एक फोर्स लगा रहा है, वो फोर्स के कारण वो एक डेफिनेट पाथ पे घूम रहा है। What must be its direction? कोई तो डायरेक्शन में है इसलिए वो ऐसे घूम रहा है। From the above activity example and questions, it is clear that for the moon to go around the earth, there must be a force which is exerted on the moon and this force must be exerted by the earth. Moon पे अर्थ फोर्स लगा रहा है जिसके कारण अर्थ मून को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। जैसे ये लड़की पत्थर घुमा रही थी रस्सी पे रख के, तो पत्थर को अपनी तरफ खींच रही थी फोर्स से, ठीक है। वैसे ही जो अर्थ है वो मून को अपनी तरफ खींच रहा है, इसलिए मून घूम रहा है ऐसे गोल, नहीं तो मून भाग जाता है यहां से। Which attracts the moon towards itself. Similarly, sun जो है must be attracting the planets including the earth towards itself. Sun ऐसा है, ठीक है, और अर्थ उसके राउंड घूम रहा है ऐसे। वो क्यों घूम रहा है? बिकॉज सन ये अर्थ पे एक फोर्स लगा रहा है, फ्री में नहीं घूम रहा। अर्थ ऐसे अच्छा बच्चा नहीं है कि नहीं यार मेरे को बोला यही रास्ते पे जाने का तो मैं इधर ही जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। सन कंटिन्यूसली उस पर एक फोर्स लगा रहा है और कंटिन्यूसली वो फोर्स लगा रहा है, उसके कारण अर्थ ऐसे जा रहा है। समझ में आया? एकदम क्लियर है। तो आज के लेक्चर में मैंने आपको Gravitation का फर्स्ट पेज कराया एकदम डिटेल में, can you recall भी किया हमने एकदम अच्छे से, एंड इसका सेकंड पेज किया, ठीक है। तो वीडियो काफी लंबा हो चुका है, आपका फर्स्ट वीडियो है science 1 का, तो वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। हम लोग science 1 इतनी ही डिटेल में करेंगे, हर एक वर्ड का मतलब समझेंगे। मेरा एम ये है कि जब भी आप ये वीडियो देखें, अच्छे से देखकर आपका टेक्स्ट बुक पूरा इतना डिटेल में कवर होना चाहिए कि कोई भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन कहीं से भी आए आपको ऐसा नहीं लगे कि बाहर से आया। बाहर से कोई क्वेश्चन आता नहीं है, टेक्स्ट बुक के अंदर से ही आता है, बट आपकी टेक्स्ट बुक रीडिंग होती नहीं है। और वीडियोस में लोग ऐसे एक्सप्लेन करते हैं कि मेन कॉन्सेप्ट थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया, बट जो थियरी दी हुई है वो पूरी एक्सप्लेन नहीं करते, तो आप लोगों का वो रह जाता है, ठीक है। तो मेरे वीडियोस में मैं line wise every single word explain करूंगा एंड फिर ही हम आगे बढ़ेंगे। इसका एडवांटेज ये है कि आपको सब कुछ पता होगा, डिसएडवांटेज ये है कि वीडियोस थोड़े लंबे होंगे। बट ऐसा सोचो ना यार कि एक बार वीडियो देख लिया, फिर उसके एक्सरसाइजेस सॉल्व कर लिए साथ में, फिर खत्म हो गया यार, वो कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में प्रिंट हो जाएगा, आपको वापस देखना नहीं पड़ेगा, अनलेस अनटिल आप बिना ध्यान दिए देख रहे हो। अगर ध्यान से देख रहे हो तो आपको वो कॉन्सेप्ट बाद में वापस बहुत ज्यादा डिटेल में रिवाइज नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। रिवाइज तो करना ही पड़ेगा बिकॉज पोर्शन काफी ज्यादा है, बट आपका 80-90% आप रिकलेक्ट कर पाएंगे, 10% आप भूल जाएंगे, जो आप एक बार टेक्स्ट बुक देख लेंगे तो आपको याद आ जाएगा। ओके, तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। ये चैनल पे आपको मैथ्स एंड साइंस के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, हर एक चैप्टर मैथ्स में भी और साइंस में भी। मैं हर क्वेश्चन सॉल्व कराता हूँ, एक भी क्वेश्चन छोड़ता नहीं हूँ। तो प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। अगर डिटेल में इतने वीडियोस देखने हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपके दोस्तों के साथ ये चैनल शेयर भी कर सकते हैं, ताकि उनको भी इतने ही डिटेल में वीडियोस मिले, प्लस ये चैनल को सपोर्ट मिले। आपका ही चैनल है, चैनल आगे बढ़ेगा, मुझे ज्यादा सपोर्ट मिलेगा तो मुझे ज्यादा मोटिवेशन आएगा आपके लिए और वीडियोस बनाने में। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Gravitation अच्छे से समझ में आ जाए। आप मुझे इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम के चैनल पे मैं अपडेट शेयर करते रहता हूं रेगुलर, जो यूट्यूब पे मैं नहीं कर पाता, तो वहां पे आप जाएंगे तो आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। टेलीग्राम का लिंक आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है और मैंने डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक डाल दिया है। Thank you so much for watching this video.